Umar Riaz को जब शो से निकाल दिया गया है तो सवाल ये उठ रहा है कि उमर के निकलने के बाद सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसे हुआ है? या यूँ कहे, kiske liye Umar Riaz को शहीद किया गया? क्या उमर अपनी वजह से निकले और उनके निकलने पर इमीडिएटली किसको बेशुमार अपार फ़ायदा हुआ है? बात करते हैं। कौन कौन है लोग हैं जो कंपटीशन में हैं? करण, तेजा, प्रतीक, शमिता, निशांत, राखी, रश्मि, देवो, अमित विचुकले की बात मैं छोड़ देती हूँ। ये लोग घर में हैं। अब कुछ लोग ये कह रहे हैं कि क्या तेजा को फ़ायदा हुआ है? तो करण अगर मैं बोलूँ गेम में उमर बहुत अच्छा खेल रहे थे, मगर तेजा गेम में उनसे ऊपर ही चल रही थी। अगर मैं वोटिंग, बाकी तमाम जो मैं बिग बॉस के पैरामीटर्स समझूं जीत के लिए तो करण प्रतीक और तेजा ये तीनों आगे ही चल रहे थे। भले प्रतीक को टिकट टू फिनाले नहीं मिला था, लेकिन प्रतीक कहीं ना कहीं कंपटीशन में थे, उनको उमर के जाने से उनको फ़ायदा हुआ ऐसा नहीं हो सकता है। ना तेजा को उमर के जाने से फ़ायदा हुआ ऐसा हो सकता है। अब बात करते हैं शमिता की। शमिता उनको टिकट टू फिनाले भी नहीं मिला था, उनको तेजा के साथ मिला। आवाज़ कम। और शमिता टॉप फाइव के बाहर नज़र आती क्योंकि निशांत बहुत अच्छा खेल रहे थे। हालाँकि शमिता बहुत अच्छा बोल रही है, उनकी फ़ैन फॉलोइंग बढ़ रही है, लोग उन्हें बहुत पसंद कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उमर की पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा थी। उमर के फैंस बहुत ज़्यादा थे और वो शमिता को उमर से ज़्यादा वोट्स नहीं मिल रहे थे। जब भी शमिता और उमर एक साथ वोटिंग में आएँगे, कहीं पर भी उनमें कंपटीशन होगा तो शमिता को बुरी तरह से शिकस्त मिलेगी क्योंकि उमर के फैंस बहुत ज़्यादा हैं। तो ऐसे में शमिता को इमीडिएटली फ़ायदा हुआ, निशांत को इमीडिएटली फ़ायदा हुआ, क्योंकि निशांत कहीं ना कहीं फ़ैन फॉलोइंग में उसको भी नुकसान हो रहा है, हालाँकि गेम वो अच्छा खेल रहा है। तो उमर के निकलने के बाद शमिता और निशांत को क्लियर कट फ़ायदा मिला। दूसरी तरफ़ वहीं करण को उमर के फैंस वोट देंगे। उमर के फैंस जाकर करण को वोट देंगे सो दैट करण प्रतीक से ज़्यादा आगे तक जा पाए तो करण को फ़ायदा हुआ। या उमर के फैंस करण को वोट नहीं देंगे और जैसा है वैसा चलता रहेगा। आपको क्या लगता है, क्या उमर के फैंस, अगर आप उमर के फ़ैन हैं तो क्या आप करण को वोट देंगे ताकि करण के परसेंटेज बढ़े? क्या ये गणित यहाँ पर अप्लाई होगा? क्या उमर के फैंस जाकर के तेजा के लिए कुछ नेगेटिव वोटिंग करेंगे क्योंकि तेजा और उमर का कुछ अच्छा नहीं बन रहा था? या फिर राखी सावंत और निशांत जैसे लोग जो अंडा और ब्रेड उमर के जाने के बाद उसका बंटवारा करने जा रहे थे, जहाँ तेजा ने कहा आज मत बोलना रश्मि के पास जाकर के, तो वहाँ कहीं ना कहीं उन लोगों को फ़ायदा होगा जो खाली उमर के सामान के लिए यहाँ पर बैठे हुए हैं। जो होता है ना, एक इंसान की मौत हो जाती है तो किसी गिद्ध, कहीं कोई एक्सीडेंट होता है, रास्ते पर से लोग गुजरने वाले लोग डॉक्टर और हॉस्पिटल पर नहीं ले जाते, बल्कि उनका सामान चोरी करने लगते तो कुछ वैसा नज़ारा नज़र आया। लेकिन वो तो वो लोग कंटेंट के लिए कर रहे थे, मगर हाँ उमर के निकलने पर बहुत से लोगों को बहुत फ़ायदा होगा। रश्मि को क्या सॉफ्ट एक लोग इमोशनली सपोर्ट करेंगे उसे, क्योंकि रश्मि अकेली हो गई, रश्मि टूटी हुई नज़र आई। देबोलीना, जो रश्मि की दोस्ती के लिए तरसी हुई थी, यहाँ पर उन दोनों का कोई बॉन्ड नहीं बन पाया था। उन्होंने ये कह दिया कि जब भी तेरा कोई दोस्त जाता है, जब अरहान गया तब भी मैं थी और आज उमर गया तब भी मैं हूँ। तो क्या देबो को रश्मि की दोस्ती का फ़ायदा होगा? सबसे ज़्यादा फ़ायदा आपको क्या लगता है किसे होगा? ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में। मुलाकात होगी अगले वीडियो में।